हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel Bharat ITI job में मैं आकाश कुमार देश के सभी युवा पीढ़ी को मैं इस चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। I hope कि आप लोग स्वस्थ होंगे और प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आइए हम लोग आज बात करेंगे, जैसे कि अड़सठ तक आप लोग का मैं करवा दी, सड़सठ तक करवा दिया था, ठीक ना। उसके बाद से आपका देखिए ये टेक्नीशियन जो है, ये बैच नंबर टेक्निकल का क्वेश्चन आपका जो टेक्नीशियन के जो स्टूडेंट है वो देख लीजिए आप लोग। आप लोग का पूरा प्रीवियस हम क्वेश्चन मरवा रहे हैं, ठीक ना। बैच वन टू थ्री फोर सबका, ठीक ना। कोशिश कर रहे हैं फाइव फोर जितना भी लिया गया था क्वेश्चन जो है आप लोग का एक से लेकर फाइव तक का, जो बैच नंबर एक से लेकर एक से एक से पाँच तक का सबका मरवा रहे हैं, ठीक है। तो ये देख लीजिए, ये जो है टेक्न जो बैच नंबर फोर का है, ठीक ना। आपका वन का मरवा दिए हैं, फोर का मरवा रहे हैं, उसके बाद से टू का, थ्री का, सबका बाई वन बाई वन मरवाएंगे, ठीक है। तो देख लीजिए इसमें अपना स्कोर, ठीक है, कितना आ रहा है आप लोग का। देखिए हम अड़सठ का मरवा दिए थे, ठीक ना, अड़सठ सड़सठ तक मरवा दिए, अड़सठ तक मरवा दिए थे, यहाँ तक थे, ठीक ना। आइए इसके आगे हम लोग आज बात करेंगे, ठीक है। आज पूरा इसको क्लियर कर देंगे इस वीडियो में, ठीक है, पूरा शॉर्ट क्वेश्चन मरवा देंगे। देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन, देखिए थोड़ा सर आ गए थे इसीलिए मैंने उस वीडियो में, इससे पहले वाला वीडियो में मैंने डायरेक्ट मतलब कुछ लास्ट में ना बोले, फिर भी वीडियो काटना पड़ गया, इमरजेंसी वर्क पड़ गया, टाइम मतलब कि हमको नहीं मिला, ठीक ना। सर आए, चिल्लाने लगे, बस तुरंत हम काट दिए वीडियो और आप लोग को अपलोड अपलोड भी कर दिए हैं, ठीक है। देखिए मैं कभी भी सोच कर आप लोग को एकदम प्रॉपर तरीके से एकदम अथी होकर नहीं पढ़ा सकता, अगर ड्यूटी में भी रहते हैं तो टाइम मिलता है तो हम आप लोग को पढ़ा देते हैं, क्लास ले लेते हैं जब भी, ठीक ना। तो आइए बात करते हैं हम इस पर <clears throat> अड़सठ पे, ठीक ना। देखिए अड़सठ नंबर क्या बोल रहा है, खुले मैदानों में बिजली के अस्थाई अस्थाई प्रयोग के लिए आमतौर पर किस प्रकार के वायरिंग प्रयोग किए जाते हैं? क्लिट वायरिंग या कंड्यूट वायरिंग या कंड्यूट कंड्यूट वायरिंग या कंसील्ड वायरिंग या बटन वायरिंग, ठीक ना। कंड्यूट वायरिंग, कंसील्ड वायरिंग, बताइए कंड्यूट वायरिंग कौन होगा बताइए, या क्लिप वायरिंग। क्लिप वायरिंग समझ रहे हैं ना, जो क्लिप मारा जाता है खुले अस्थायी तौर पे, जैसे कि छोटा सा क्लिप होता है, ठीक ना, ऐसे तार ले जा रहा है, जो छोटा सा वो पिन नहीं होता है ऐसे टाइप में, उसको ठोक दीजिए, ठोक देते हैं हम लोग यहाँ यहाँ यहाँ, तो उसी को क्लिप टाइप वायरिंग कहते हैं अस्थायी तौर पे, ठीक ना। अस्थायी तौर पे कैसिंग कैपिंग वायरिंग हम लोग करते हैं, ठीक ना। ये देखिए कैप होता है, होता है ना इसे कैप, इसके ऊपर से कैप में कैसिंग होता है, ये ऊपर से कैप होता है, तो उसको कैसिंग कैपिंग कहा जाता है। ऊपर से ऐसे ही उस, उसको भी उसे भी खांचे बने होते हैं, आप लोग को पता होगा, इसको ऊपर से कवर कर दिया जाता है, ठीक है। ऐसे दोनों में ये दोनों को फंसा दिया जाता है और बैंडिंग कर जैसे कि यहाँ पर भी जैसे कि इसे मोड़ा जाता है तो यहाँ पर भी ये इसे इसे होता है लगा हुआ, उसको मोड़ दिया जाता है, उसी को कैसिंग उसी को कैसिंग कैपिंग कहा जाता है, ठीक ना। तो इसमें बोल रहा है कि अस्थायी तौर पर ना, अस्थायी पर कैसिंग कैपिंग क्या जरूरत है इसमें, अस्थायी क्लिप मार अपना वायरिंग कर रहे हैं, ठीक ना। ये देखिए आपका अड़सठ का ए होगा राइट आंसर, ठीक। आइए देखिए उनहत्तर का देखिए, which material is issued to, uh, to prevent, uh, prevent the conductor fro-, uh, from coming out of a s-, uh, slot। मतलब कंडक्टर को स्लॉट से बाहर आने से रोकने के लिए कौन सी सामग्री प्रयोग की जाती है? कंडक्टर, जैसे कि समझिए एम्पायर, एम्पायर क्लाथ या टेम्बू या एम्पायर पेपर या एम्पायर इम्प्रे, इम्प्रिगेटेड, इम्प्रिगेटेड पेपर या स्लीव। देखिए बात समझिए पहले, कंडक्टर स्लॉट क्या बोल रहा है। जब वायरिंग हम लोग करते हैं तो उसमें हम लोग जो कंडक्टर को फंस बाइंडिंग करते हैं, उसमें हम लोग भाई पत्ती होता है उस पर, तो उस पर हम बाइंडिंग करते हैं ना, सिलिकॉन की पत्ती होती है, तो वो उस पर हम बाइंडिंग करते हैं। तो उसमें पहले हम जो है उसमें रोकने के लिए उसको सामग्री कौन सा प्रयोग, एम्पायर क्लाथ का प्रयोग किया जाता है या टेम्ब्यू, टेम्ब्यू का या इम्प्रिगेशन पेपर का या क्लीव का, बताइए, या क्लीव का। क्लीव भी कागज़ होते हैं, मतलब कि वो हार्ड फाइबर होता है, ठीक ना। एम्पायर पेपर भी आप लोग समझ ही रहे होंगे, एम्पायर क्लाथ आप भी समझ रहे हो, टेम्ब्यू, ठीक ना। ये आपका राइट आंसर आपका टेम्ब्यू का ना, ये यही यूज किया जाता है। सॉरी ये बी है, ठीक ना, ये देखिए ये बी है राइट आंसर आपका, ठीक। सत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, या जूम कर देते हैं। देखिए सत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, स्टार डेल्टा स्टार्टर विधि में प्रत्येक फेज वाइंडिंग में वोल्टेज किसके बराबर होती है, जहां वी एल लाइन वोल्टेज है। तो बताइए इसका जो है सूत्र क्या होता है, पूछ रहा है, ठीक ना, सिंपल सी फंडा है। बताइए इसका क्या होता है, under root V under root three V L या वी एल या वी एल अपॉन थ्री या V L upon under root three, यही होता है, ठीक ना, ये ध्यान रखिएगा, वी एल बटा अंडर रूट थ्री, ठीक ना। क्वेश्चन रहेगा डायरेक्ट इसे क्वेश्चन पूछता है। आइए सत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए पूरा देखिए, हिंदी इंग्लिश दोनों देखिए। फास्फोरस कोडेड डिस्चार्ज लैंप में कैडमियम बोरेट की उत्सर्जित बेल वेल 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 अथी ये क्या है, वेलथेल, वेलथेल कितनी होती है, जूम करने पर थोड़ा दिखाई देता है। हम्म। वेलथेल कितनी होती है बताइए, बताइए बताइए, जवाब दीजिए इसका, इसका जवाब हमें चाहिए। आप लोग अपना स्कोर देखते रहिएगा, ठीक है, कितना में हम मारे कितना, ठीक। इसका इकहत्तर क्या होगा सर, आपका बी होगा, पैंसठ, ठीक ना, पैंसठ एक छः हज़ार एक सौ पचास।
एम्पियर डिग्री। आइए बहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, विद्युत कार्य के लिए सामग्री, विद्युत कार्य के लिए सामान्य निर्देशों के अनुसार स्विच रूम के लिए पसंदीदा स्थान इनमें से कौन सा है? ग्राउंड फ्लोर का कोई भी कोना, ग्राउंड फ्लोर का पर प्रवेश द्वारा के पास, ग्राउंड फ्लोर के बीच में, या प्रथम फ्लोर पर प्रवेश द्वार के पास। बताइए इसका आंसर क्या होगा? ग्राउंड फ्लोर के प्रवेश द्वार के पास। देखिए क्या बोल रहा है, विद्युत कार्य के लिए सामान्य निर्देशों के अनुसार स्विच रूम के लिए पसंदीदा स्थान, जैसे कि आप कोई घर बनाते हैं आप लोग, तो ये बोल रहा है कि ग्राउंड फ्लोर पे मतलब कि एकदम आसानी से जहाँ से ऑन ऑफ हो जाए, ठीक ना, घर है, ठीक है, तो मतलब मानक है कि ऊपर से अढ़ाई फीट, नीचे से नीचे से अढ़ाई फीट, तो ये थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए, ठीक ना, अपर में टू पॉइंट फाइव होता है, ठीक ना, ऊपर से टू पॉइंट फाइव होता है, तो मतलब कि बच्चा भी ना छू पाए, इतना मतलब कि वायरिंग करना है, मानक है कि मतलब बच्चा उच्चा वहाँ पे ना छू सके, ठीक ना। तो ग्राउंड फ्लोर के प्रवेश द्वार के पास, मतलब कि स्टार्टिंग में ही प्रवेश द्वार जहाँ से घुस रहे हैं और वहाँ से एंट्री कर रहे हैं, जहाँ से एग्जिट हो रहा है, वहीं के पास थोड़ा सा ऊपर में, जहाँ उतना ऊपर जहाँ तक कि पाँच फीट के एबव में, साढ़े चार फीट के एबव में रखा जाता है, ठीक है, ताकि बच्चा भी वहाँ तक टच ना करे, उसको ना ऑन ऑफ करे, ठीक ना। तो आपका क्या होगा, आपका बी आंसर है, ठीक ना, राइट आंसर है, ठीक। ये ग्राउंड फ्लोर के प्रवेश द्वार के पास एकदम। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए रोटर रियोस्टेट स्पीड कंट्रोल विधि किसमें प्रयुक्त की जाती है? सिंक्रोनस मोटर में। देखिए जो रोटर रियोस्टेट स्पीड जो कंट्रोल है, मेथड है, ये किसमें यूज किया जाता है? सिंक्रोनस मोटर में, डबल स्क्वायरल के जो इंडक्शन मोटर में, या speed slip ring induction motor में, या सिम, या single squirrel cage induction motor में। बताइए किसमें किया जाता है? रोटर रेजिस्टेंस का जो है ना स्लिप रिंग में ही किया जाता है, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक ना, स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में, ठीक। चलिए चौहत्तर नंबर देखिए, इलेक्ट्रिक रूम हीटर कन्वर्टर में निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा रूपांतरित सिद्धांत है? Infrared heating, arc heating, induction heating या रेजिस्टेंस हीटिंग। बताइए। रेजिस्टेंस हीटिंग, ठीक ना, यही है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, इंडस्ट्रियल प्रवेश के लिए स्वीकार अधिकतम बाधा के स्तर को किसके द्वारा परिभाषा परिभाषित किया जाता है? बताइए। आई ई सी इतना मानक है, ठीक ना, ये सब मानक है। I E C one zero six one triple zero six मानक, या आई ई सी इकतालीस हज़ार छः मानक, या आई ई सी इक्यावन हज़ार छः मानक, या आई ई सी इकहत्तर हज़ार छः मानक। बताइए बताइए बताइए। आपका ये मानक है आई ई सी, ये वाला मानक, ठीक ना। मानक पर पूरा वीडियो बनाएंगे आप लोग का, इंडियन इलेक्ट्रिक रूल क्या है, ठीक ना, किसमें कितना में कितना जैसे जेल होता है, किसमें कितना, जैसे कि होता है कि आपका लाइन लेना है तो कितना में कैसे लेंगे, लाइन लेना है तो क्या कंज्यूमर के पास क्या क्या एलिजिबल होना चाहिए, वो क्या क्या उसके अकॉर्डिंग चलना है हम लोग को, कि उसके ज़रूरत के हिसाब देखना है, सब चीज़ मतलब कि इसका रूल है, ठीक ना, पूरा रूल है, चालीस पैंतालीस को रूल है, ठीक ना। तो उस पर हम पूरा वीडियो बना के आप लोग को प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। इसका पचहत्तर का ए है, ठीक है। देखिए यहाँ पर छिहत्तर में क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बिजली घरों में रिएक्टिव पावर नियंत्रण के लिए कौन सा मोटर मोटर भी प्रयोग किया जाता है? सिंक्रोनस मोटर, डीसी मोटर या इंडक्शन मोटर या यूनिवर्सल मोटर? बताइए। बिजली घरों में रिएक्टिव पावर नियंत्रण के लिए कौन सा मोटर भी प्रयोग किया जाता है? छिहत्तर का सर बताइए हमें राइट आंसर आप लोग, ठीक ना। ये क्वेश्चन थोड़ा टफ लग रहा है, लग रहा है दे दे क्या इस डब्लू में, बताइए आप लोग। छिहत्तर का बताइए। सिंक्रोनस मोटर छोड़िए, इजीली है, नहीं देंगे, दूसरा कोई हार्ड क्वेश्चन होगा वो देंगे, ठीक ना। सतहत्तर नंबर देखिए, एक, एक compact fluorescent lamp C F L, इसी को कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप का औसत कार्य काल कितना होता है? आठ सौ घंटा, ठीक ना, मा, मान है, ठीक ना। सी एफ एल का जो होता है कितना घंटा उसका होता है उसका जीवन काल, ठीक ना, वही पूछ रहा है, या साठ घंटा या आठ हज़ार घंटा या या चार सौ घंटा, ये मानक है, ठीक ना, स्टैंडर्ड है, ये आठ हज़ार घंटा, ठीक है, आठ हज़ार घंटा सी एफ एल का औसत कार्यकाल माना गया है, ठीक ना। अड़सठ अड़सठ का देखिए, पढ़िए आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण सब स्टेशन में नहीं पाया जाता है? लाइटिंग अरेस्टर, इसी को बोला जाता है एल ए, ठीक ना, एल ए लाइटिंग अरेस्टर किस लिए इसका यूज किया जाता है? आकाशीय बिजली से बचाव के लिए यूज किया जाता है, ठीक ना। सर्किट ब्रेकर, सर्किट ब्रेकर भी इसका यूज किया जाता है। इंसुलेटर ये भी किया जाता है। एक्साइटर्स, एक्साइटर्स नहीं किया जाता है, ठीक ना। एक्साइटर किसमें किया जाता है? डीसी मोटर में स्टार्टिंग टार्क उत्पन्न करने के लिए एक्साइटर का बाहरी स्रोत, ठीक ना, लगाने के लिए एक्साइटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक ना। डीसी मोटर में, जनरेटर में इसमें यूज किया जाता है, एक्साइटर का भी प्रयोग करते हैं। तो इसमें कोई नामे नहीं है। देखिए लाइटिंग अरेस्टर भी यूज किया जाता है। लाइटिंग अरेस्टर आप लोग को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए जैसे कि सब स्टेशन जितने भी आप देखे होंगे, देखिएगा ऊपर से ना थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं। जैसे कि सॉरी, देखिए यहाँ पे जैसे कि सब स्टेशन है, ठीक है, सब स्टेशन है, यहाँ पे, यहाँ पे सी बी है, यहाँ पे एच बी सी बी है, यहाँ पे सी बी है, यहाँ पे इंसुलेटर लगा होता है, ये, ये टावर आता है लाइन में। तो ये सबसे ना, ये सबसे एक दूसरे से ऐसे ऐसे L L L A, L A जो है ना, इसे जो एल ए के लाइन जो ऊपर से टावर, तार एक ठो खींचा हुआ सब में जुड़ा हुआ होता है, ठीक ना। और यहाँ पे अर्थ सब में अर्थ किया होता है, बाउंड अर्थ बाउंडिंग होता है, ठीक ना। अर्थ बाउंडिंग से पैनल तक जाता है, ठीक ना, पूरा चारों तरफ पूरा फैला होता है, अर्थिंग उर्थिंग पूरा चारों तरफ से। आप लोग अर्थिंग का एक वीडियो बना के डाले भी हैं, पूरा इसका चारों तरफ से अर्थिंग फैला होता है ताकि कोई भी आकाशीय बिजली ऊपर से गिरे तो इस एरिया में ना आ, गिरे, गिरे भी तो एडॉप्ट हो जाए, मतलब कि पूरा एब्जॉर्ब कर ले, पूरा ज़मीनी में चल जाए, ठीक ना। आकाशीय बिजली से बचाव के लिए ये सब पूरा ऊपर से हम लोग तार एक ठो स्पेशल तार एल मतलब लगाया जाता है, ठीक ना। ये अपना कंपोनेंट जो भी इक्विपमेंट हमारा सब स्टेशन में लगा हुआ है, C B, H B C B, L A, L A, B M, T M, जो भी चीज़ लगा हुआ है, ठीक ना। इक्विपमेंट में टी आर भी है, इतना महंगा चीज़ है, करोड़ों रुपया का संपत्ति होता है ट्रांसफार्मर, ठीक है, चार करोड़, पाँच करोड़, तीन करोड़, दो करोड़ का संपत्ति होता है। तो उसको बचाने के लिए, ठीक ना, वो आकाशीय बिजली गिरे तो एडॉप्ट चारों तरफ से फैल जाए, सब जगह ज़मीनी स्तर में घुस जाए, ठीक ना। तो इसका आंसर क्या होगा, डी होगा, ठीक ना, इसका एक्साइटेड। उनासी नंबर देखिए, यदि कुल उपलब्ध बिजली उत्पादन, यदि कुल उपलब्ध, उपलब्ध आउटपुट में मांग की आपूर्ति नहीं होती है तो, तो उत्पादन और मांग के बीच संतुलन बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जाता है, ठीक ना। क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है, बताइए, इसी को एच डब्ल्यू में दे दे क्या, बताइए। यदि कुल उपलब्ध बिजली उत्पादन आउटपुट से मांग की आपूर्ति नहीं होती है तो उत्पादन और मांग के बीच संतुलन बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उप, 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 उपाय प्रयोग किया जाता है, बताइए। थोक उपभोक्ताओं को दंडित करना या प्लांट संचालन की दक्षता या लोड शेडिंग या पावर फैक्टर में सुधार, बताइए। ये जो है, यदि कुल उपलब्ध बिजली उत्पादन आउटपुट के मांग के पूर्ति नहीं होता है तो क्या किया जाता है, लोड शेडेड, ठीक ना, इसको लोड शेडेड किया जाता है, ठीक ना। लोड शेडेड संतुलन बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जाता है, लोड शेडेड। लोड को चारों तरफ से देखा जाता है कितना कितने का लोड हम दिए हैं, कितने से हमको आ रहा है, ये सब देखा जाता है, तब इसके अकॉर्डिंग करता है, ठीक ना। जब सब स्टेशन में आइएगा तो सब आपको पता चल जाएगा ये सब क्या होता है, ऐसे अभी नहीं समझ में आएगा आप लोग को। देखिए, एक समान उत्तेजना के साथ चल रहा सिंक्रोनस मोटर लोड में परिवर्तन समायोजन, समायोजित करने के लिए निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन लाता है। पूरा क्वेश्चन देख लीजिए, थोड़ा सा जूम कर देते हैं।
देखिए एक समान उत्तेजना, asynchronous motor running with normal excitations adjust to change the load in the load by change in. बताइए back E M F, back E M F क्या होता है, समझ रहे हैं आप लोग कि नहीं? बैक ई एम एफ जो जिसका ये जिसके कारण से पैदा होता है उसी का ये विरोध करता है, ठीक है ना। पावर, पावर कोन या टार्क कोन या आर्मेचर करंट, बताइए क्या होगा आंसर। थोड़ा दिखा देते हैं आर्मेचर करंट, ये देखिए लास्ट में है ना, यही आपका राइट आंसर है सर। ओके, अस्सी का डी। आइए हम लोग बात करते हैं घरेलू मिक्सर। देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है, देखिए यह नहीं, घरेलू मिक्सर में किस प्रकार का विद्युत मोटर प्रयोग किया जाता है? जो हम लोग मिक्सी जो ये बोलते हैं, जिसे मिक्सर बोलते हैं, जूसर बोलते हैं, ये सब जो बोलते हैं हम लोग घर में होगा ही, आप लोग के घर में भी होगा। तो which type of the electric, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, which type, जो हिंदी इंग्लिश में समझना चाहता है यहाँ पे पढ़ ले, which type of the electric motor is issued in domestic, domicile domestic mixture, मतलब कि घरेलू, घरेलू मिक्सर क्या किससे बना होता है? एकदम इजीली है तो आप लोग को पता होगा, universal motor, DC series motor, capacitor motor या pole shaded motor. Pole shaded motor बहुत छोटा होता है, ठीक ना। ये कैपेसिटर मोटर, ये दूसरा मोटर हो गया, ये हो नहीं सकता। डीसी सीरीज मोटर, ये तो क्रेन हाई जहाँ पे हमें टार्क हो सकता होता है उसका यूज किया जाता है। यूनिवर्सल मोटर, ठीक ना, यूनिवर्सल मोटर का यूज हम लोग करते हैं, ठीक है। आपका राइट आंसर क्या है सर? ये आपका A is the right answer, ठीक। बिरासी नंबर देखिए, एक बिजली संयंत्र की शुरुआती लागत इतना है, टू गुणे दस घात आठ है, तो उबार मूल्य सेविंग वैल्यू मूल्य पंद्रह प्रतिशत है प्रतिशत और उपयोगी जीवन पच्चीस वर्ष माने स्टैंड लाइन विधि का उपयोग करते हुए पच्चीस वर्ष के बाद संयंत्र का मूल्य कितना होगा? ये सब तो निकालना होगा, ठीक ना। यही क्वेश्चन जो है टफ हमके लगा, आप लोग बताइएगा इसका जवाब हमें। दो गुना दस पे घात सात या दो तीन गुना दस पे घात सात या पाँच गुना दस पे घात सात या चार गुना दस पे घात सात, ये बताइएगा आप लोग एच डब्ल्यू में हमें क्या होगा, ठीक है। तिरासी नंबर देखिए, पच्चीस एम डब्ल्यू पावर स्टेशन की अधिकतम मांग, ठीक है, पच्चीस एम डब्ल्यू पावर स्टेशन, देखिए इसका हम आंसर बता देते हैं, लेकिन आप लोग इसका जो है ना इसका आंसर बता देते हैं, इसका बी है, लेकिन आप लोग अपना निकाल लीजिएगा, इसको निकालिएगा ज़रूर, ठीक। इसका बी आंसर है, आप लोग निकाल के देखिएगा। देखिए एम पच्चीस एम डब्ल्यू पावर स्टेशन की अधिकतम मांग पच्चीस एम डब्ल्यू है, तो वार्षिक लोड फैक्टर कितना होगा बताइए। इसका एच डब्ल्यू में आपको यही दे देते हैं, एच डब्ल्यू में ये रहेगा आपका, ठीक। तिरासी के क्या होगा आपका चालीस प्रतिशत होता है, ठीक है।
चौरासी नंबर देखिए, देखिए यदि किसी भवन की वायरिंग में 60 वाट के बल्बों के 20 पॉइंट है, ठीक ना, 20 पॉइंट है और 100 वाट प्रत्येक के 4 पंखे हैं, तो 240 वोल्ट सप्लाई के सिस्टम में अनुमोदित इंसुलेशन प्रतिरोध कितना होगा, ठीक है। If the wiring of a building consists of a बीस पॉइंट्स, आइए इसका जवाब दीजिए आप लोग, चौरासी नंबर का जवाब दीजिए। जितने भी स्टूडेंट नए आए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप लोगों को न्यू अपडेट मिलते रहे। कुछ भी डालें तो हम इस चैनल पे, जैसे कि कोई भी जॉब आए तो हम मैं डालता हूँ। भारत निकलने वाले जितने भी जॉब हैं, टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल हो, अप्रेंटिस हो, ये सब चीज़ इस पे डालते हैं। जॉब प्रोफाइल हो गया, गाइडेंस हो गया, ये सब चीज़ पे वीडियो बना के इस पर हम डालते हैं, टेक्निकल वालों के लिए, नॉन टेक्निकल वालों सभी लोग के लिए, ठीक है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आप लोग सपोर्ट कीजिए हमें। न्यू चैनल आप लोग के लिए मैं बनाया हूँ, ठीक है। <clears throat> बताइए चौरासी नंबर सवाल का जवाब दीजिए। देखिए इस दुनिया में ना कुछ करके जाना है, ठीक है, एकदम जिद ठान लीजिए कि आए हैं तो कुछ तो कुछ ना कुछ तो करके जाएंगे, ठीक है, ऐसे नहीं मरना है, ठीक, नहीं तो ऊपर भी गाली सुनने को मिलेगा, भगवान भी नहीं माफ़ करेगा हमको, तुम गया वहाँ पे तो कुछ करके नहीं आया, किसी को हेल्प नहीं करके आया, ठीक ना। तो अपने लिए नहीं पढ़िए, पढ़िए अपने जनरेशन के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए पढ़िएगा, तब आप अच्छी तरह से वो उसके बारे में जब सोचिएगा ना कि हम डेढ़ साल मेहनत करके हम अपना पूरा ख़ानदान को बदल सकते हैं, अपना जनरेशन को बदल सकते हैं, मतलब कि इंस्पायर हो जाइएगा आप, मतलब टोला मोहल्ला सब आप पे मतलब कहेगा कि वाह क्या बात है, बच्चा बहुत अच्छा है, ये तैयारी किया ले लिया, ठीक ना। बहुत इंस्पिरेशन मिलेगा बच्चों को, मोटिवेट होगा आपको देखकर। तो मतलब आप अपने लिए नहीं पढ़िए, अपने फैमिली को देख कर पढ़िए, माँ बाप को मुँह देखिए, ठीक ना। उसके जब सोचिएगा ना तभी आप पढ़िएगा। अगर ये सब बात नहीं सोचिएगा, सिर्फ सोचिएगा कि हम अपने बारे में सोचिएगा तो कभी नहीं पढ़ पाइएगा आप। सोचिए कि हाँ मेरे बाप, मेरी माँ, मेरे दादाजी, मेरे भैया जो भी आपको पढ़ाए हैं, चालीस हज़ार पचास हज़ार खर्चा किए हैं, आपसे कुछ उम्मीद लगाए हैं कि मेरा बेटा कुछ ना कुछ निकाल लेगा, अच्छा जॉब ले लेगा, इज्जत प्रतिष्ठा का सर्विस करेगा। आप लोग को मैं बता दूं कि आप अगर इसमें ज्वाइन कर जाते हैं तो आपको इज्जत की कमी नहीं होगी, बता देते हैं। जहाँ जाइएगा एस बी ओ साहब, एस बी ओ साहब, जी सर, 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 तम कहाइएगा, घर में जाइएगा, चाहे रिलेशन में भी जाइएगा तो गजब की इज्जत मिलेगा आपको, ठीक ना। इस समय ना बस आदमी का वैल्यू नहीं है, इस समय पैसा का वैल्यू है, ठीक है। पैसा आपके पास रहेगा तो दुनिया आपके कदमों में है, पैसा नहीं है तो आपको कुत्ता भी नहीं पूछेगा, ठीक है। इसीलिए आप पढ़िए, आप लोग, मैं यही आप लोगों को मोटिवेट करना चाहता हूँ कि देखिए नहीं पढ़िएगा तो कुछ नहीं होने वाला है, ज़िंदगी में आप कुछ अचीव नहीं कर पाइएगा।
ठीक ना। ज़मीन से आसमान तक का फैसला जो है ये पढ़ाई है जो आपको पहुंचा सकता है, ठीक ना। और हम लोग तो यार बहुत बड़े फैमिली से बिलोंग नहीं करते हैं, अंबानी साहब से बिलोंग तो नहीं करते हैं कि हम लोग के पास करोड़ों खरबों रुपया है, या पापा जी का है या दादाजी का है कि बेच बाच कर अपना संपत्ति को फिर आगे बढ़ा लिए, या कुछ खोल लिए, दुकान खोल लिए, या कोई फैक्ट्री डाल दिए, ठीक ना। खुद से मेहनत करना है, ठीक ना, ताकि आने वाली पीढ़ी को दिक्कत ना हो, वो सबको I S I P S बनाना है, ठीक ना। आने वाली पीढ़ी को अपना बेटा बेटी को बनाना है, सबको तैयारी करवाना है। ये टारगेट रखिए, सोचिए कि हम पढ़ेंगे तभी सब कोई पढ़ेगा, हम सर्विस ले लेंगे, सबको गाइडेंस देंगे, सबको अच्छा से पढ़ाएंगे, ठीक ना। आपसे मोटिवेट होगा कि पप्पा देखो एस बी ओ बने हैं, तुम एस डी ओ बनो, तुम डी आर एम बनो, तुम, तुम डी एम बनो, जिला के मालिक बनो, प्रखंड का मालिक बनो, ठीक ना। तो ये सब जब आप बनिएगा तभी ना आप उसको रास्ता दिखाइएगा, जब आप खुद नहीं बनिएगा तो क्या उसको रास्ता दिखाइएगा, बताइए, ठीक है। बताइए चौरासी नंबर का आपका आंसर क्या होगा, ठीक ना, आपका टू पॉइंट जीरो एट है, ठीक ना, आपका राइट आंसर है। देखिए पचासी number A X X L P E, X L P E copper cable की शॉर्ट सर्किट करंट रेटिंग किसके द्वारा साम-, सामित है, सीमित होती है, बताइए। सप्लाई वोल्टेज का, या करंट, अ, अ, कंडक्टर प्रतिरोध रेजिस्टेंस का, या कंडक्टर कैपेसिटेंस का, या कंडक्टर प्रतिबाधा इम्पीडेंस का, बताइए। पचासी का राइट आंसर क्या होगा, कंडक्टर प्रतिबाधा इम्पीडेंस का, ठीक ना। जल्दी जल्दी मरवा देते हैं आप लोग का, ठीक है, बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो गया। देखिए छियासी नंबर देखिए, विभिन्न प्रकार के प्रक्रिया नियंत्रण के लिए, देखिए जब हम समझाते हैं तो अलग ही दुनिया में चल जाते हैं, एकदम समझाने के हमको पता ही नहीं चलता है कि टाइम कितना गया, ठीक है। तो हमें बार बार ऐसे ऐसे कर करके देखना पड़ता है कितना देर गया हो गया वीडियो, <laughs> ठीक है। तो आप लोग देखिए वीडियो के चक्कर में न रहिएगा, टाइमिंग पर न जाइएगा, पेशेंस के साथ पढ़िए, सफलता आपके कदमों चूमेगी। मैं आप लोग का मेहनत देख रहा हूँ, आप लोग मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो टेंशन ना लीजिए और ये सब टाइमिंग पर मत जाइए, टाइम ड्यूरेशन नहीं देखिए, अभी आप अपने लगन पर ध्यान दीजिए, एकदम पढ़ना है तो पढ़ना है, ठीक ना, इस पर ध्यान दीजिए आप लोग। टाइमिंग वाइमिंग कुछ नहीं होता है यार, ठीक ना। पहले समझने की कोशिश करो, समझो, टाइम चाहे जितना लग जाए, कोई भी चीज़ को ना पकड़ो तो एकदम प्रपड़वा के एकदम पूरा उसको पढ़ जाओ, ठीक ना। कोई भी चीज़ करो शिद्दत से करो, पढ़ना है दिल से पढ़ो, नहीं पढ़ना है मत पढ़ो, साफ सो, सोना है खूब सो, ठीक ना। शिद्दत से करो, जो भी करो शिद्दत से करो, शिद्दत से करोगे भगवान भी तुम्हारा सहयोग देगा करने में कि हाँ भाई लड़का शिद्दत से कर रहा है, इसको सहयोग तो देना बनता है, ठीक ना। पार्टी तो बनती है तो वही सहयोग देना तो बनता है, भगवान भी मजबूर हो जाएंगे। देखो बताइए। An electromagnetic device for the converting electrical energy and mechanical energy to field motions to the different mechanic and the mechanics various kinds of uh, process control is called. बताइए, विभिन्न प्रकार के प्रक्रिया नियंत्रण के लिए अलग अलग मशीनों और यंत्र यंत्रनायों का मोशन फीड करने हेतु विभिन्न ऊर्जा को नियंत्रित ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस को क्या कहा जाता है? कंट्रोल या इलेक्ट्रिक डिवाइस या स्टार या इलेक्ट्रिक जनरेटर। बताइए, छियासी का आंसर आप लोग बताइए हमें। इसी को इलेक्ट्रिक डिवाइस बोला जाता है, ठीक ना, ड्राइव बोला जाता है। सतासी नंबर, अर्थ लीकेज करंट का पता लगाने और लीकेज करंट के पूर्वनिर्धारित मान से अधिक होने पर सप्लाई को डिस्कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला कंट्रोल उपकरण है। बताइए क्या है? जैसे कि हम लोग अर्थिंग अर्थिंग चेक करते हैं, फेज चेक करते हैं, तो किससे करते हैं बताइए, कौन चीज़ से बताइए, इसका जवाब बताइए। हम तो इसके बारे में चारों के बारे में आपको एक्सप्लेन करके समझा सकते हैं। E L C B, earth leakage circuit breaker, ठीक ना, यही जो है अर्थ लीकेज के लिए हम लोग जो ई एल सी बी का यू देखिए एम सी बी होता है, एम सी बी टाइप में होता है, ठीक ना। अर्थ लीकेज ये मतलब कि हल्का सा भी अर्थ कहीं फॉल्ट होगा, ई देखिए ई एल सी बी, ठीक ना, earth leak earth leakage circuit breaker, M C B, M C B miniature circuit breaker, ठीक ना। ये थोड़ा आ, इससे भी अच्छा होता है ई एल सी बी, ठीक ना। तो आइसोलेशन, आइसोलेटर, आइसोलेटर, आइसोलेटर अलग हो गया। ये चैम्बर जब आप आइएगा तो आइस बस बार होता है, बाईस बार खोलने वाला बता रहा है, इसको खोला जाता है, ठीक ना। इसे ऊपर कीजिएगा, हैंडल लगा होता है, जब आपको बस बार में दिखाएंगे आपको जब यार्ड में। फ्यूज, फ्यूज, फ्यूज अलग चीज़ हो गया। फ्यूज तो देखिए यहाँ पे अर्थ लीकेज क्या पूछता है, देखिए क्वेश्चन पर देखिएगा क्या बोल रहा है क्वेश्चन, देखिए अर्थ लीकेज करंट को पता लगाना है ना। देखिए क्या बोल रहा है कि अर्थ, अर्थ लीकेज करंट का पता, पता लगाने के लिए, ठीक ना, पता निर्धारित मान को अधिक होने पर सप्लाई को डिस्कनेक्ट अपने आप ऑटोमेटिकली काट दिया। इतना सेंसिटिव इसमें इक्विपमेंट लगा होता है कि मतलब कि हल्का सा भी दिक्कत होगा तुरंत काट देगा। एमसीबी थोड़ा लेट से काटेगा, लेकिन जो ए एल सी बी जो है ये बड़े बड़े घर में उपयोग किया जाता है। बड़े बड़े घर में जब जाइएगा तो ई एल सी बी भी यूज किया जाता है। अलग तार इसको अर्थिंग के लिए अलग तार दोहराया जाता है, ठीक ना, अलग तार ले जाया जाता है। तो ये आपका आंसर राइट आंसर है, ठीक है सर। अठासी नंबर देखिए, अल्टरनेटर की रेटिंग किसमें नापी जाती है बताइए। अल्टरनेटर देखिए, the rating of alternator is given, the alternating of the rating of alternator alternator is given. Alternator की रेटिंग किस में दी जाती है, मापी जाती है, दी जाती है, प्रयोग की जाती है, मतलब बहुत सारे टाइप में क्वेश्चन को घुमा घुमा के आपको पूछेगा, ठीक ना। तो बताइए इसमें किस में, एम वी ए एम के वी ए आर में, किलो वोल्ट एम्पियर आवर में, सॉरी, ये सब रेटिंग आपको बताया है ना, ये सब जो है आप आइएगा तो एनर्जी मीटर में ये सब सब आपको देखने को मिलेगा। आपको रेटिंग लिखना पड़ेगा, रीडिंग लेना पड़ेगा, ठीक ना, एक्सचेंज करना पड़ता है, देना पड़ता है इधर से उधर में, ठीक ना। पी सी एस में, पी सी एस में पावर सब जो सप्लाई होता है वहाँ पे, ठीक ना। फिर जी एस एस में, जी एस एस ग्रामीण सब स्टेशन में इधर से उधर हम लेन देन करते हैं। असिस्टेंट ऑपरेटर जो एस बी ओ होते हैं अपना इधर से उधर करते रहते हैं। फिर ऊपर मतलब कि देखिए इसका जितना खर्चा हुआ एक महीना में ना एनर्जी, तो उसका कंज्यूम का पैसा काउंट होता है कितना। एक ये मेरा जैसे कि जी एस एस है, ठीक ना, तो जी एस एस में एक महीने एक मंथ में कितना पैसा खर्चा हुआ, ठीक ना। तो कि देखिए हम लोग जो लेते हैं M V A H, M V A W, M V A R H, M M V H, M V A R H सब लिया जाता है, रीडिंग इसी में लिया जाता है तीनों में, ठीक ना। बताइए अल्टरनेटर का रेटिंग किसमें नापी जाती है, के वी ए आर में, के डब्ल्यू में, एम एम डब्ल्यू में, मेगा वोल्ट मेगा आवर्स में या के वी ए में। देखिए कभी भी के वी ए में नापा जाता है अल्टरनेटर की रेटिंग ना, कभी भी के वी ए में नापा जाता है, ठीक है। अल्टरनेटर की आपका हो गया आ, क्या ट्रांसफार्मर की भी रेटिंग के वी ए में भी नापा जाता है, ठीक ना। ये सब ध्यान रखिएगा बात। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है क्वेश्चन, देखिए देखिए नवासी नंबर क्वेश्चन, ठीक ना। ये थ्री फेज फोर हंड्रेड वोल्ट पचास touch pole synchronous motor has a loaded angle of of चौदह डिग्री, ठीक ना, फोर्टीन डिग्री। यहाँ पे electrical the equivalent mechanical degrees will be, मतलब कि थ्री एक थ्री फेज चार सौ वोल्ट पचास टच पोल सिंक्रोनस मोटर पर चौदह डिग्री इलेक्ट्रिकल का कौन लोड का लोड कौन है, तो समकक्ष मैकेनिकल डिग्री कितना होगी बताइए। चौदह डिग्री, इक्कीस डिग्री, सत्रह डिग्री, सात डिग्री, ठीक ना, सात डिग्री आंसर होगा। बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, लंबा लंबा वीडियो बन जा रहा है, ठीक ना। आइए नब्बे डिग्री, यदि तीन फेज इंडक्शन मोटर का तीन वायरिंग में से किन्हीं दो कनेक्शन आपस में बदल दिया जाए तो क्या होगा, मोटर चलना बंद हो जाएगी, बताइए। थ्री फेज, ठीक ना, थ्री फेज इंडक्शन मोटर है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि यदि थ्री फेज इंडक्शन मोटर में तीनों वायरिंग में से कहीं दो को आपस में इधर उधर कर दीजिएगा, आपस में बदल दीजिएगा, ठीक ना, तो क्या होगा, मोटर चल बंद हो जाएगी, चलेगी, मोटर समकक्ष हो जाएगी, मोटर जल जाएगी, मोटर उस दिशा में चलेगी, बताइए क्या होगा, मोटर विपरीत दिशा में चल जाएगी, ठीक ना, मोटर आपका विपरीत दिशा में चलने लगेगा। इक्यानवे नंबर देखिए, यहाँ पे दस गुने चार चार दस दस एम एम गुने चार एम एम आकार का एक कैमरा एक सौ पचास वाट के दस लैंप द्वारा प्रकाशित किया जाना किया जा जाना है। प्रत्येक लैंप का M M S C P तीन सौ है तो depreciation factor zero point eight unit यूटिलाइजेशन फैक्टर 0.5 माने तो फर्श का लगभग उत्पादन औसत मान कितना होगा, बताइए बताइए। एक सौ चौरानवे पॉइंट तीन लाख लक्स मतलब ल्यूमिनेंस होता है, ठीक ना, या दो सौ पॉइंट सिक्स लक्स या दो सौ पचास पॉइंट टू लक्स या या पाँच सौ पॉइंट एट लक्स, ठीक ना। इसका आंसर इक्यानवे का होगा ए आंसर, ठीक ना, दो सौ चौरानवे पॉइंट मानक है, ठीक ना। मानो देखिए इनमें से कौन सा सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का एक प्रकार नहीं है? Slip ring induction motor, shaded pole motor या स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर या slip ring induction motor, slip phase induction motor. बताइए इसका आंसर क्या होगा? Shaded pole motor, shaded pole pole motor एकदम छोटा होता है, ठीक ना। स्लिप रिपल्सन इंडक्शन मोटर ये सिंगल फेज में आता है लेकिन इसका नहीं यूज होता है। रिपल, रिपल्सन इंडक्शन मोटर ये भी नहीं। ये है आपका जो है इनमें से कौन सा सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का एक प्रकार नहीं है, ठीक ना, है नहीं, नहीं है, ठीक ना, ये सब सिंगल फेज में आता है, नहीं है स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर, ठीक ना, ये है, ठीक ना, ये प्रकार नहीं है इसमें, इस इंडक्शन मोटर का एक प्रकार नहीं है स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर, ठीक। तिरानवे नंबर देखिए, निम्न निम्न ऊर्जा संयंत्रों में से ईंधन परिबंधन की लागत व्यवहार में शून्य है, बताइए। जो ये कहने का मतलब सुनिए, समझिए कि जो ऊर्जा संयंत्र है, जैसे कि ऊर्जा उत्पन्न होता है, ठीक ना, तो परमाणु संयंत्र या भाप द्वारा संचालित या जलवायु, मतलब खर्चा जो है कम लागत किसमें है बताइए। परमाणु ऊर्जा संयंत्र में, परमाणु समझ रहे हैं, न्यूक्लियर बम विस्फोटक जो होता है, बम जो कि समझाते हैं आपको, डैम जो है ना, बम विस्फोटक करवा करवा के, जैसे कि इसमें बम डाल डाल कर इसको स्टीम होता है, तो यहाँ पे स्टाफ शाफ्ट पे यहाँ पे अल्टरनेटर जोड़कर यहाँ पे इसको जोड़कर यहाँ से अपना बिजली पैदा किया जाता है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि उसमें व्यवहार कम लागत, मतलब कम लागत शून्य होती है, बताइए। इसमें या भाप द्वारा स्टीम या स्टीम पावर से, ठीक ना, स्टीम का कोयला से या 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 हो गया थर्मल पावर या या हाइड्रो पावर, हाइड्रो पावर, ठीक ना, यही है आपका राइट आंसर। हाइड्रो पावर यानी कि बिजली से, सॉरी बिजली जो होता है सबसे कम लागत होता है जल से। जल क्या है, जल को क्या है, बांध बनाकर रोक लिए, रोक कर उसको प्रेशर से अपना टरबाइन पर गिरा रहा है, टरबाइन से होते हुए अपना शाफ्ट में जोड़ दिए, शाफ्ट जोड़ कर अल्टरनेटर जोड़ कर अपना आराम से बिजली ले लिए, ठीक ना। आपको बहुत सारा हम इस पर वीडियो बनाए हैं, यहाँ पर इसके सिंचाई के लिए यहाँ पर अलग डैम बनाया जाता है, यहाँ पेन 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 स्टॉक लगा होता है, पेन स्टॉक के माध्यम से बाहर से अपना ये, ये जो है किसान को भी दे दिया जाता है यूज़ करने के लिए, जो जो इसका पानी स्टोर जो बचता है, ख़राब पानी होता है जो फिल्टर होकर निकलता है तो यूज हो जाता है। ये नेचुरली भी है, ये पानी कभी ख़त्म होने वाली भी नहीं है। तो जो बिजली से पानी जो है ये सबसे कम लागत है और इसमें कम खर्चा होता है, लागत भी कम है, कुशल कारीगर की भी ज़रूरत नहीं होती है। ये सब में बहुत का जो कुशल कारीगर चाहिए, कम से कम दस साल का एक्सपीरियंस चाहिए। भाप इंजन में, अच्छा स्टीम में, ये सब चीज़ जो थर्मल में, स्टीम में, ये सब जो है इसमें बहुत लागत होते हैं, इसमें खर्चा भी होता है, महंगाई भी, मतलब कि पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा होता है, मतलब कि इस पर वीडियो भी बना के आपको दिखाएंगे, ठीक ना।
आप लोग बता देंगे कि क्या क्या किसमें कितना कम लागत है, किसमें कौन ज़्यादा प्रॉफिट है। देखिए चौरानवे नंबर देखिए, एक विद्युत ड्राइव के बुनियादी तत्व कौन से हैं? पावर सप्लाई और इलेक्ट्रिक मोटर या इलेक्ट्रिक मोटर और कंट्रोल सिस्टम या कम्यूटेटर और कंट्रोल कंट्रोल मोटर या रोटर और कंट्रोल सिस्टम, बताइए। The the basic element of an electric drive are are ठीक ना, power supply and electric motor, electric motor and control system या कम्यूटेटर, कम्यूटेटर, ठीक ना, कम्यूटेटर एंड कंट्रोल मोटर या रोटर एंड कंट्रोल सिस्टम, बताइए। विद्युत ड्राइव के बुनियादी तत्व कौन सा है, बताइए। ड्राइव के, ठीक ना, ड्राइव क्या है, एसी को डीसी में बदलता है ड्राइव जो, ठीक ना, तो ड्राइव पूछ रहा है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इलेक्ट्रिक मोटर को कंट्रोल मोटर में, यही आपका आंसर है, आपका बी होगा, ठीक। पंचानवे नंबर देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से विकल्प को कंडक्टर एरिया प्रति स्लॉट के स्लॉट एरिया के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। स्लॉट का विशिष्ट एम्पी एम्पियंस या slot pitch, slot leakage flux, slot span span flux factor, ठीक ना। Which of the following options can be the defined as the ratio ratio of the conductor area per slot to slot area, ठीक ना, बताइए इसका। Specific presence of a slot, slot pitch, slot leakage, leakage flux, slot space factor, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। आप अपने से पहले मारिएगा, ठीक ना, इसलिए आपको टाइम देते हैं कि पहले आप अपना वीडियो को पोस्ट कर लीजिएगा, रोक लीजिएगा, पहले आप अपने से मारिएगा, दिमाग थोड़ा लगाइएगा। देखिए दिमाग जितने ज़्यादा लगाइएगा, दिमाग पर ज़्यादा प्रेशर दीजिएगा, ठीक है, उतने आप ब्रिलियंट होइएगा, ठीक है। एच डब्ल्यू में इसको भी आप दे, आपको दे देते हैं, ठीक ना, इसका आप लोग बताइएगा, हमें जवाब दीजिएगा इसका क्या है, ठीक ना, ये एच डब्ल्यू में रहेगा, ठीक, कमेंट करके बताइएगा, ओके। चलिए छठवें नंबर पर हम लोग बात करते हैं। एक डीजल पावर स्टेशन की प्रति दिन की डीजल खपत एक हज़ार के जी है, तो प्रतिदिन पाँच हज़ार किलो वाट यूनिट वाट के यूनिट उत्पन्न की जाती है, तो विशिष्ट ईंधन खपत क्या होगा, ठीक ना। तो इसका आ, क्या होगा, five point zero kilo K G kilo घंटा, zero point five zero kilo kilo और घंटा, या zero two point zero K G hour घंटा, या zero point five K G hour घंटा, ठीक ना। ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। इसका सी, इसका सूत्र हमको याद नहीं है, नहीं तो इसको बता भी देते हैं आपको, इसका सूत्र होता है, ठीक ना। तो इसका आंसर सी है, आप लोग सी बता देते हैं आपको, सी है, आप लोग निकाल लीजिएगा, ठीक।
संतानवे नंबर देखिए, एक hydro electric power power station की आपूर्ति 160 एम एम के मीन हेड, हेड के दस गुण दस बटा आठ सी यू एम क्षमता के जलाशय द्वारा की जाती है। तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक दक्षता दस परसेंट, परसेंट है और विद्युत दक्षता निन्यानवे प्रतिशत है। तो यदि जलाशय का क्षेत्रफल तीन स्क्वायर एम एम है तो चार हज़ार, चालीस हज़ार किलोवाट घंटा की दर से बिजली की आपूर्ति जा-, की जाने वाले पानी का स्तर गिरने पर क्या, क्या होगी बताइए। सतानवे का आपका क्या होगा, zero point zero zero five metre, metre hour से zero point zero, zero point zero four two five metre hour प्रति आवर या zero point five seven five metre प्रति hour, zero point three one eight five metre प्रति आवर। बताइए सतानवे का आंसर क्या है आपका है, इसका बी आंसर है sir, zero point four five eight four zero zero point four two five metre प्रति आवर, ठीक है। अंठानवे नंबर, बहुत गर्मी लग रहा है वो। देखिए अंडरग्राउंड सर्विस के लिए उपयोग की जाने वाले सुपर टेंशन एसटी केबल का ऑपरेशन वोल्टेज कितना, वोल्टेज कितने तक होता है, ठीक ना। देखिए क्या बोल रहा है, अंडरग्राउंड सर्विस के लिए, है ना, सॉरी सर्विस है, अंडरग्राउंड सर्विस के लिए उपयोग की जाने वाली super tension S T cable का ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना होता है बताइए। ये मानक है, ठीक ना, फिक्स मान होता है इसका, बताइए कितना होता है, आप लोग जवाब दीजिए इसका, ठीक ना। या पचपन के वी के वी है, या ग्यारह के वी या तैंतीस के वी या बाईस के वी, यही होता है, तैंतीस के वी है, ठीक ना। सुपर टेंशन देखिए ए टी, देखिए यहाँ पे एस टी, ठीक ना। Operation, operating voltage of the super tension S T cable that the issues for the underground service is up to, ठीक है, तैंतीस के वी. निन्यानवे देखिए, देखिए निन्यानवे नंबर, एक इंडक्शन मोटर ड्राइव के लिए वेरिएबल वोल्टेज वेरिएबल फ्रीक्वेंसी की आपूर्ति के लिए यदि इलेक्ट्रिफिकेशन अनियंत्रित है तो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी निम्न में से किस से नियंत्रित किए जा सकते हैं? Single phase, single phase bridge converter से, या सिंगल फेज ब्रिज कन्वर्टर से, या, या पल्स, या पल्स विड्थ मॉड्यूलेट कन्वर्टर से, या दो फेज कन्वर्टर से, बताइए क्या होगा? पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन से, ठीक ना, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन से कन्वर्ट किया जाता है, ठीक ना। सौ नंबर देखिए, एक ऑटो ट्रांसफार्मर होता है, बताइए एक ऑटो ट्रांसफार्मर क्या होता है? एक बाइंडिंग होता है, दो बाइंडिंग होता है, तीन बाइंडिंग होता है, चार बाइंडिंग होता है। तो बहुत ईजिली क्वेश्चन है, ठीक ना, ये तो बहुत ईजिली क्वेश्चन है। आज एस डब्ल्यू में इसको भी दे देते हैं आपको। चलिए लल्लू क्वेश्चन है, देखते हैं के के इसके बारे में पता है, किसको किसको पता है। देखिए पढ़िए, ठीक ना, पढ़िएगा तभी कुछ होने वाला है, नहीं पढ़िएगा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो पूरा आपका ये जो है आपका बैच फोर का क्लियर क्लियर हो गया, ठीक ना, टेक्निकल का। इसका नॉन टेक्निकल आगे नॉन टेक्निकल का भी इसका मरवा देंगे आपका, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट नए हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और आप लोग कमेंट करके बताइए क्लास कैसा लगा, ठीक है। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा क्लास, और हम अच्छा से पढ़ा पा रहे हैं कि नहीं आप लोगों को ये भी बताइएगा, ठीक है। तो हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, इतना देर टाइम देने के लिए थैंक यू सो मच. आपका दिन शुभ हो और आप बहुत तरक्की करें, आगे बढ़े, मैं भगवान से यही कामना करता हूँ। और आप लोग का मेहनत रंग लाएगा, ठीक है। आप लोग पढ़ते रहिए। तो जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।